दुर्भागी का विशय यह है कि जहां पर कभी गाओं का किसान भी लोगों को जीवन जीने का तरीका बताता था अज गाओं के अंदर भी आप जाके देखिए तो छोटे-छोटे घरों के अंदर यह जो व्यसन का सुरह वो पहुंच गया है और यह जो दुर्भाग है इसकी पीड़ा को और इसकी प्रभाव को गुर्देव ने वरशों पहले अन्भव किया आप सोच की देखिए कि 1956 का जब सहस्र कुंडी यग हुआ अंधावन का यग हुआ चाहे वो नर्मेध यग रहा हो चाहे मतुरा का सहस्र कुंडी यग रहा हो जो पहली शर्त गुर्देव ने रखी वो यही रखी कि दि व्यक्ति को यकिशाला के अंदर प्रवेश करना है तो पहले व्यसन से मुक्त होकर कि प्रवेश करना होगा गुर्देव ने कहा कि आपको दक्षणा देनी है तो पैसे मत दीजे आपको दक्षणा में दी कुछ छोड़ना है तो अपनी बुर बड़वानी में छोटे-छोटे बच्चे 12-18 साल के बच्चों ने पूरा 108 कुंडी यग्य कराया, कराने वाले वही, संगीत देने वाले वही, और वोलंटीर्स भी वही, और जब यग्य हो गया, तो यग्य के बाद जितने बच्चे थे, वो सब अपने गाउं के अंदर निक जो यग्य का प्रभाव था, वो ये निकल करके आया, कि एक एक बच्चे के मांगने से पूरा का पूरा परिवार जो था, पूरा का पूरा गाउं, एक रात में विसन मुक्त हो गया, तो जो प्रभाव है, वो अदबुत है, और आज का जो समय है, वो इसी संकल्प को लेकर के आया, शो सहियोग ऐसा है, कि गायत्री परिवार ने भी आओ बनाएं विसन मुक्त भारत की नाम से एक विशिष्ट संकल्प को लिया, सोलह करोड हम लोग कहते हैं कि गायत्री परिजन हैं, और सोलह करोड के ही करीब लोग हैं, जो भारत में विसन से जूज रहे हैं, तो समाज के नव निर्मान के लिए निरंतर आगे बढ़ रहा है, जूटा हुआ है।